स्वागत है दोस्तों आप सभी का अपना UG and PG classes channel पर। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं ELECTRICITY यानी विद्युत, जो कि फिजिक्स से रिलेटेड है। इससे रिलेटेड हम लोग आज लगभग हंड्रेड क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़्यादा देर न लगाते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या है इस टॉपिक में। सो इस टॉपिक में पहला क्वेश्चन है, जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो छड़ तो छड़ में क्या परिवर्तन होगी? छड़ हो जाएगा धन आवेशित, छड़ में धन की आवेशित हो जाएगी, ठीक है, धन आवेशित हो जाएगी वो छड़, यानी कि इसमें पॉजिटिव चार्ज हो जाएगी उसमें। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, किसी आवेशित चालक का संपूर्ण आवेश होता है तो संपूर्ण आवेश उसके बाहरी पृष्ठ पर होता है, ठीक है, किसी आवेशित चालक का संपूर्ण आवेश उसके बाहरी पृष्ठ पर रहता है। Next next question number three, question number three है, दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है। तो दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित किसका नियम है? तो ये नियम है कूलाम का नियम है। दो विद्युत दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है कूलाम का नियम। यदि दो विद्युत आवेशों के मध्य दूरी को आधा कर दिया जाए, दो विद्युत आवेशों के मध्य दूरी को आधा कर दिया जाए तो उसके या उनके मध्य विद्युत बल का मान क्या होगा? उनके मध्य फिर विद्युत बल का मान चौगुना हो जाएगा। समान आवेशों में होता है विकर्षण, समान आवेशों में विकर्षण होता है। जब एनो जब एबोनाइट की छड़ को बिल्ली की खाल से रगड़ते हैं तो एबोनाइट की छड़ ऋणावेशित हो जाती है। यानी कि जब एबोनाइट की छड़ को बिल्ली की खाल से रगड़ा जाता है तो उसकी छड़ पे क्या हो जाती है? माइनस चार्ज आ जाती है, ऋणावेशित हो जाती है। वस्तुओं का आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? वस्तुओं का जो आवेशन होता है, या पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है ये। आप कार में जा रहे हैं, यह यदि आसमान से या आसमान से बिजली गिरने वाली हो तो सुरक्षित रहने के लिए अब क्या करेंगे? कार की खिड़कियां बंद कर लेंगे? बिल्कुल, कार की खिड़कियां बंद कर लेंगे।
दो स्थिर आवेशों के बीच लगने वाला बल उनकी मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह किसका नियम है? तो यह कूलॉम का नियम है। कूलॉम का नियम यही है। और आगे भी हम लोग देखे थे, इस क्वेश्चन में देखे थे हम लोग कि दो आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है तो कूलॉम का नियम। और इस क्वेश्चन में हम लोग देख रहे हैं दो स्थिर आवेशों के बीच लगने वाला बल उनकी मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती हो। यह नियम किसका है? तो यह नियम है कूलॉम जी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विद्युत परिपथ में इकाई धन आवेश को एक विद्युत से दूसरे बिंदु तक, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य द्वारा मापा जाता है उनके, उन बिंदुओं के बीच के विभवांतर को। यानी कि किसी परिपथ में इकाई धन आवेशों को, या वो कोई भी परिपथ है, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने के लिए किए गए कार्य द्वारा मापा जाता है। किसको मापा जाता है? उन बिंदुओं के बीच के विभवांतर को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धातुएं विद्युत की सुचालक होती है क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होती है। धातुएं विद्युत की सुचालक होती है क्योंकि इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होती है। निम्नलिखित में से कौन सर्वोत्तम विद्युत चालक है? तो इसमें से सर्वोत्तम विद्युत चालक चांदी है, तांबा, लोहा, एल्यूमिनियम और चांदी। तो इसमें से सर्वोत्तम विद्युत चालक चांदी है। थर्टीन, अतिचालक का लक्षण है। अतिचालक का लक्षण क्या है? अतिचालक का लक्षण है उच्च पारगम्यता। उच्च पारगम्यता अतिचालक का लक्षण है। निम्नलिखित में से कौन अर्धचालक नहीं है? तो इसमें से आपको बताना है कौन अर्धचालक नहीं है पूछा जा रहा है। तो इसमें से अपनी आर्सेनिक जो है, ये आर्सेनिक अर्धचालक नहीं है। ऐसे पदार्थ जिनमें सामान्य अवस्था में मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते, लेकिन विशेष परिस्थितियों जैसे उच्च ताप या अशुद्धि मिलाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉन प्राप्त किए जा सकते हैं, वे क्या कहलाते हैं? तो ये अर्धचालक पदार्थ कहलाते हैं। अर्धचालक पदार्थ में हम लोग देख सकते हैं मुक्त अवस्था में इलेक्ट्रॉन नहीं होती है, आई मीन सामान्य अवस्था में मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होती है, लेकिन विशेष परिस्थितियों जैसे उच्च ताप या अशुद्धि मिलाने पर इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पैदा किया जा सकता है, प्राप्त किया जा सकता है। कौन सी चीज़ में ऐसा हो सकता है? तो ये हो सकता है अर्धचालक में। ताप के बढ़ाने पर चालक पदार्थों का वैद्युत प्रतिरोध के वैद्युत चालकता का पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी कि ताप को बढ़ाने पर चालक पदार्थों का वैद्युत प्रतिरोध एवं वैद्युत चालकता पर क्या पदार्थ क्या प्रभाव पड़ता है? तो ये वैद्युत प्रतिरोध घटता है, जबकि वैद्युत सॉरी वैद्युत प्रतिरोध बढ़ता है जबकि वैद्युत चालकता घटती है। यानी कि ताप बढ़ाने पर चालक पदार्थों का वैद्युत प्रतिरोध एवं वैद्युत चालकता पर यही प्रभाव पड़ता है कि ताप बढ़ाने पर चालक का पदार्थों का प्रतिरोध बढ़ता है जबकि वैद्युत चालकता घटती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तांबा मुख्य रूप से विद्युत चालन के लिए प्रयोग किया जाता है क्योंकि क्योंकि इसकी विद्युत प्रतिरोधकता निम्न होती है। तांबा की विद्युत प्रतिरोधकता निम्न होती है। Next question, question number eighteen, eighteen number question है, electric current या electric current का यूनिट निम्नलिखित में से कौन सा है? तो electric current का यूनिट शायद जानते होंगे आप लोग, एम्पियर है, एम्पियर। electric current का यूनिट एम्पियर। आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं प्रवाहित होती है यदि वे हो समान विभव पर। अगर दो दो वस्तु समान विभव पर हो तो उसमें आवेशित विद्युत धारा विद्युत धारा नहीं प्रभावित प्रवाहित होती है, ठीक है, समान विभव पे अगर हो तो। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में किसके द्वारा बदला जाता है? तो रेक्टिफायर के द्वारा बदला जाता है। आगे हम लोग रेक्टिफायर के और नाम जानेंगे, ठीक है। वीडियो तो जरूर इसमें मजा आ रहा होगा जरूर। नेक्स्ट, विद्युत फिटिंग्स में एक तार को भूसंपर्कित किया जाता है, यानी भूसंपर्कित किया जाता है, इसका कारण है, तो इसका कारण यह है यदि लघु पथन हो जाए तो धारा भूमि में चली जाएगी, यदि लघु पथन हो जाए तो धारा भूमि में चली जाएगी, इसलिए लघु पथन मीन्स शॉर्ट सर्किट ना कुछ। नेक्स्ट, विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग होता है सुरक्षा के लिए। हम लोग विद्युत के उपकरण में अर्थ का उपयोग क्यों करते हैं? क्योंकि उससे सुरक्षा हम लोगों को मिले, सुरक्षा के लिए। नेक्स्ट, आदर्श वोल्टमीटर की प्रतिरोधकता रेजिस्टेंस कितनी होती है? असीमित होती है। आदर्श वोल्ट आदर्श वोल्टमीटर की प्रतिरोधकता असीमित होती है। किसी परि किसी परिपथ में एक बिंदु पर मिलने वाले धाराओं के बीजीय योग होता है शून्य, या वो कोई भी परिपथ हो, जब एक बिंदु पर मिलने वाली धाराओं का बीजीय योग होता है वो शून्य होता है। नेक्स्ट, एक चालक का प्रतिरोध 440 ओम है, यदि इसे 110 वोल्ट का स्रोत से जोड़ा जाए तो इसमें कितनी धारा प्रवाहित होगी? 0.25 एम्पियर प्रवाहित होगी इसमें धारा।
एक चालक का प्रतिरोध 440 ओम है, यदि इसमें 10 110 वोल्ट के स्रोत को जोड़ा जाए तो इसमें 0.25 एम्पियर की धारा प्रवाहित होगी। प्रतिरोध का मात्रक क्या है? तो प्रतिरोध का मात्रक है ओम। घरों में लगे पंखे, बल्ब आदि लगे हैं, ठीक है, घरों में लगे पंखे, बल्ब आदि लगे होते हैं, किस क्रम में लगे होते हैं? तो ये लगे होते हैं समांतर क्रम में। किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उनके बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह नियम है, यह नियम है ओम का। किसी भी चालक के सिरों के बीच जो विभवांतर है उसमें बहने वाली धारा का समानुपाती होता है, यह नियम ओम का है। यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दिया जाए तो उसका प्रतिरोध सोलह गुना बढ़ जाएगा। देख लीजिएगा इसे ध्यान से, इसमें चौगुना नहीं बढ़ रहा है, इसमें सोलह गुना डायरेक्ट बढ़ रहा है। यदि किसी तार की त्रिज्या को आधा कर दिया जाए तो उसकी प्रतिरोध सोलह गुना बढ़ जाएगी। ओम का नियम क्या परिभाषित करता है? ओम का नियम क्या परिभाषित करता है? तो ओम का नियम धारा और वोल्टता दोनों को परिभाषित करता है। धारा और वोल्टता दोनों को परिभाषित ओम का नियम करता है। वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, याद रखिएगा ये बात को बिल्कुल, और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। ये सब आप लोगों का काम है बिना देखे, आई I mean mean, आपको वीडियो बहुत अच्छा लगेगी, ठीक है। ओम का नियम क्या परिभाषित करता है? तो धारा और वोल्टता दोनों को परिभाषित करता है। विशिष्ट प्रतिरोध का ऐसी मात्रक क्या है? तो विशिष्ट प्रतिरोध का ऐसी मात्रक है ओम मीटर। विशिष्ट प्रतिरोध का ऐसी मात्रक है ओम मीटर। एक तार की लंबाई एल मीटर है, तार को खींचकर उसकी लंबाई टू एल मीटर कर दिया जाता है। अब तार का प्रतिरोध क्या हो जाएगा? पहले का दो गुना, पहले का दो गुना हो जाएगा। एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है अमोनियम क्लोराइड। एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य कौन होता है? तो अमोनियम क्लोराइड होता है विद्युत अपघट्य। नेक्स्ट, शुष्क सेल के संबंध में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो शुष्क सेल के संबंध में आपको निम्नलिखित को सुमेलित करना है, दैट इज ऋण इलेक्ट्रोड, ऋण इलेक्ट्रोड जिंक का बर्तन, ठीक है, ऋण इलेक्ट्रोड जिंक का बर्तन, ओके। नेक्स्ट, धन इलेक्ट्रोड कार्बन की छड़। थर्ड, इलेक्ट्रोलाइट्स, इलेक्ट्रोलाइट्स होता है अमोनियम क्लोराइड का पेस्ट, अमोनियम क्लोराइड का पेस्ट। एंड विध्रुवक क्या होता है? तो विध्रुवक होता है मैंगनीज ऑक्साइड। ये, ये जो आपको बोला शुष्क सेल, ये शुष्क सेल जिसको हम लोग बैटरी के नाम से जानते हैं ना, शुष्क सेल के संबंध में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। यानी कि ऋण इलेक्ट्रोड कौन सा होता है? तो जिंक का बर्तन होता है। धन इलेक्ट्रोड कौन सा होता है? कार्बन की छड़ होता है। इलेक्ट्रोलाइट कौन सा होता है? अमोनियम क्लोराइड का पेस्ट होता है। विध्रुवक मैंगनीज डाइऑक्साइड होता है विध्रुवक।
एक कार की बैटरी प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है, यानी एक कार की बैटरी में जो विद्युत अपघट्य होता है वो किस चीज़ का होता है, ठीक है, तो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। वो क्या होता है विद्युत अपघट्य? सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। शुष्क सेल है, शुष्क सेल को ही प्राथमिक सेल बोलते हैं, शुष्क सेल प्राथमिक सेल है। लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने पर या जिंक की परत को चढ़ाने को हम लोग क्या कहते हैं? उसको गैल्वेनोलाइजेशन कहते हैं, गैल्वेना गैल्वेनाइजेशन, ठीक है, उसको क्या कहते हैं? गैल्वेनाइजेशन। लोहे के ऊपर जो जिंक की परत हम लोग चढ़ाते हैं या अक्सर देखे होंगे कहीं, तो उसे क्या कहते हैं? गैल्वेनाइजेशन। वैद्युत अपघटन की क्रिया में किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुए पदार्थ की मात्रा संपूर्ण प्रवाहित आवेश के अनुक्रमानुपाती होता है, यह नियम किसका है? एक बार फिर से मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। वैद्युत अपघटन की क्रिया में किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ की मात्रा संपूर्ण प्रवाहित आवेश के अनुक्रमानुपाती होता है, यह नियम किसका है? फैराडे के विद्युत अपघटन संबंधित प्रथम नियम। फैराडे के प्रथम नियम क्या है? तो फैराडे के प्रथम नियम है वैद्युत अपघटन की क्रिया में किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुए पदार्थ की मात्रा संपूर्ण प्रवाहित आवेश के अनुक्रमानुपाती होती है, अनुक्रमानुपाती होती है मुक्त हुए पदार्थ की संपूर्ण प्रवाहित आवेश की, ठीक है। नेक्स्ट, यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे ताप आदि में कोई परिवर्तन न हो तो चालक के सिरों पर लगाया गया विभवांतर उसके प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होती है। अच्छा अच्छा, यह नियम ओम का है, ध्यान दीजिएगा, यह नियम ओम का है। यदि किसी चालक में भौतिक अवस्था जैसे ताप या आदि में कोई परिवर्तन न हो तो चालक के सिरों पर लगाया गया विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होता है। यह नियम किसका है? यह नियम ओम जी दिए हैं। फैराडे का नियम संबंधित है विद्युत अपघटन से। विद्युत अपघटन से किसका नियम संबंधित है? फैराडे का। एक फ्यूज तार का उपयोग के लिए होता है, तो एक फ्यूज तार का उपयोग अत्यधिक धारा प्रवाह के समय विद्युत परिपथ को तोड़ने के लिए होता है। विद्युत परिपथ को तोड़ने के लिए हम लोग फ्यूज का उपयोग करते हैं। घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त ओके सुरक्षा फ्यूज तार धातु से बनी होती है जिसका जिसका गलनांक कम हो, यानी कि घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार उस धातु के बनी होती है जिसका गलनांक कम हो।
एक फ्यूज की तार को इन लक्षणों के कारण पहचाना जाता है। उच्च प्रतिरोधकता तथा निम्न गलनांक के कारण एक फ्यूज की तार को हम लोग पहचान सकते हैं। बिजली में, बिजली सप्लाई के मेस में फ्यूज एक सुरक्षा उपकरण के रूप में लगा हुआ होता है, ठीक है। बिजली के फ्यूज के संबंध में कौन सा कथन सही है? इसका गलनांक निम्न होता है। इसका गलनांक क्या होता है? निम्न होता है। यानी कि बिजली सप्लाई के मेस में फ्यूज एक सुरक्षा उपकरण के रूप में लगा हुआ होता है। बिजली के फ्यूज के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो ये कथन इसका गलनांक निम्न होता है, ये सही है। एक विद्युत सर्किट में एक फ्यूज तार का उपयोग किया जाता है, यानी एक विद्युत सर्किट में एक फ्यूज तार का उपयोग किया जाता है सर्किट में प्रवाहित होने वाले अधिक विद्युत धारा को रोकने के लिए। फ्यूज का सिद्धांत क्या है? तो फ्यूज का सिद्धांत है विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। फ्यूज का सिद्धांत है विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। ये किसका सिद्धांत है? तो फ्यूज का सिद्धांत है विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। नाउ नेक्स्ट, सामान्यतः प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार बनाई जाती है टीन और लेड मिश्र धातु से। टीन और लेड की मिश्र धातु से फ्यूज बनाई जाती है, ठीक है, फ्यूज की तार वही। नेक्स्ट, एक बिजली के फ्यूज तार, ठीक है, यानी फ्यूज वायर में सामान्य अनुप्रयोगों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गुण समूह का होना आवश्यक है? यानी कि एक बिजली के फ्यूज तार जो है उसमें तार, फ्यूज तार में सामान्य अनुप्रयोगों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गुण समूह होना आवश्यक है? तो ये है कम लंबाई, निम्न गलनांक की मिश्र धातु और पतला तार। ये तीनों गुण आवश्यक होना चाहिए। अगर ये तीनों गुण उसमें है तो उससे हम लोग फ्यूज बना सकते हैं, बिजली का फ्यूज। कम लंबाई, निम्न गलनांक की मिश्र धातु, ठीक है, निम्न गलनांक की मिश्र धातु और पतला तार। बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व से बना होता है? टंगस्टन। किस तत्व से बना होता है? टंगस्टन। बल्ब को तोड़ने पर तेज आवाज आती है क्योंकि, हाँ, बल्ब को तोड़ने पर तेज आवाज आती है क्योंकि बल्ब के अंदर निर्वात में वायु तेजी से प्रवेश करती है, इसीलिए बल्ब को तोड़ने पर गड़ाम से आवाज आता है, फट से पूरे, ठीक है, उसमें क्योंकि उसमें वायु जो है ना, वायु तेजी से प्रवेश करती है। नेक्स्ट, बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह से क्यों निकाल दी जाती है?
बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह से इसलिए निकाल जाती, निकाल दी जाती है क्योंकि टंगस्टन तंतु के उपचयन को रोकने के लिए बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह से निकाल दी जाती है। टंगस्टन तंतु के उपचयन को रोकने के लिए बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह से निकाल दी जाती है। बिजली के बल्ब के मुकाबले फ्लोरोसेंट ट्यूब अधिक पसंद की जाती है क्योंकि, बताइए, बिजली के बल्ब के मुकाबले फ्लोरोसेंट ट्यूब अधिक पसंद की जाती है क्योंकि ट्यूब में विद्युत ऊर्जा लगभग पूरी तरह प्रकाशित ऊर्जा में परावर्तित हो जाती है। ट्यूब में विद्युत ऊर्जा लगभग पूरी तरह से प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, इसीलिए बिजली के बिजली के बल्ब से उसके मुकाबले में फ्लोरोसेंट का ट्यूब हम लोग ज़्यादा लाइक लाइक करते हैं। ठीक है, विद्युत बल्ब के तंतु के निर्माण में टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है क्योंकि उच्च गलनांक होता है ये, क्योंकि उच्च गलनांक होता है, यानी विद्युत बल्ब के तंतु के निर्माण में टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसके पास उच्च गलनांक होता है। नाइक्रोम के तार हीटिंग एलिमेंट यानी हीटिंग एलिमेंट के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं क्योंकि उपयुक्त में से ए और आई मीन उपयुक्त में से बी और सी दोनों, यानी कि इसका विशिष्ट प्रतिरोधक उच्च होता है एंड लाल तप्त होने पर ऑक्साइड नहीं बनाता है। इसमें दोनों फंक्शन है। कौन कौन फंक्शन? नाइक्रोम के तार आप देखे होंगे, मार्केट में मिलता है अक्सर, कुछ पकाने के लिए उसका यूज़ गैस पर रख के किया जाता है, तो उस तार में नाइक्रोम का तार लगाया हुआ था, पूरे हीट हो जाता है वो, हीटिंग एलिमेंट होता है वो। उसमें क्या क्या चीज़ मतलब प्रयुक्त होते हैं, उसमें क्या क्या चीज़ को प्रयुक्त किए जाते हैं। पहला चीज़ कि इसका जो इसका विशिष्ट प्रतिरोध है वो उच्च होता है, और दूसरा लाल तप्त होने पर ऑक्साइड नहीं बनाता है, यानी कि इसका आंसर क्या हो गया, डी, उपयुक्त में से बी एंड सी दोनों के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, Question number fifty five, question number fifty five. Physics पढ़ने में झुकना नहीं है, कुछ कमेंट वमेंट होना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो ध्यान से रखिएगा इसको, इस बात को ध्यान में रखिएगा, कमेंट होना चाहिए। और हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव, जो कि है ट्यूब लाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित हो जाती है। ट्यूब लाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित हो जाती है, तो यह सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट प्रकाश में परिवर्तित हो जाती है। विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव, विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित घरेलू उपकरण कौन-कौन हो सकते हैं? विद्युत हीटर, विद्युत बल्ब, ट्यूबलाइट, तीनों हो सकते हैं, यानी इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। सौ वाट वाले बल्ब एक विद्युत लैंप एक दिन में दस घंटे प्रयोग होता है। एक दिन में लैंप द्वारा कितनी यूनिट ऊर्जा उपयुक्त होती है? इसका मतलब हुआ 100 वाट वाले एक विद्युत लैंप एक दिन में 10 घंटे प्रयोग होता है, एक दिन में लैंप द्वारा कितनी यूनिट ऊर्जा उपयुक्त होती है? तो एक यूनिट ऊर्जा उपयुक्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, एक 100 वाट का बिजली का बल्ब 10 घंटे जलता है तो पाँच रुपये प्रति यूनिट की दर से विद्युत खर्च होगा पाँच रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन, किलोवाट घंटा किसकी इकाई है? विद्युत ऊर्जा की। तो विद्युत ऊर्जा की इकाई क्या है? किलोवाट घंटा। विद्युत ऊर्जा की इकाई क्या है? किलोवाट घंटा, घंटा, ठीक है ना। तो विद्युत ऊर्जा की इकाई है किलोवाट घंटा, ध्यान में रखिए, घंटा विद्युत, हम्म, किलोवाट घंटा विद्युत ऊर्जा की इकाई है। बिजली के, बिजली के खपत बिल किसके मापन पर आधारित होता है? तो बिजली की खपत बिल किसके मापन पर आधारित होता है? केवल voltage, no wattage, what is wattage, ये वाटेज के मापन पे केवल एक इसमें से सही है, ठीक है। यानी कि बिजली का जो है यहाँ पे बिल किसके पे होते हैं? वाटेज, वाटेज के मापन पे होते हैं, ठीक है। बिजली की खपत का बिल वाटेज के मापन पे आधारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 61 नंबर, एक हंड्रेड वाट का बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली कितना खर्च होगा? एक यूनिट। यही क्वेश्चन यहाँ भी बताया गया था। 100 वाट का विद्युत लैंप एक दिन में 10 घंटे प्रयोग किया जाता है तो एक दिन, एक दिन में लैंप द्वारा कितनी यूनिट ऊर्जा उपयुक्त होगी? तो एक यूनिट। यहाँ भी वही क्वेश्चन है, 100 वाट का बल्ब, 100 वाट का बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली खर्च कितना होगा? तो बिजली खर्च एक यूनिट या एक इकाई होगा, ठीक है। यूनिट का ही हिंदी इकाई होता है, आप सब स्मार्ट लोग जानते हैं जी ये सब बात को। नेक्स्ट 62, तड़ित चाल का आविष्कार किसने किया? लॉर्ड लिस्टर। लिस्टर, तड़ित चाल का आविष्कार किसने किया? लॉर्ड लिस्टर। हाँ हाँ, लिस्टर, तड़ित चाल का आविष्कार किए हैं लॉर्ड लिस्टर जी। तड़ित चाल बनाए जाते हैं तांबे के, तड़ित चाल बनाए जाते हैं तांबे के, तड़ित लिस्टर, है ना, ध्यान में रखिएगा। तड़ित चाल का आविष्कार लॉर्ड लिस्टर किए हैं, जो कि तड़ित चाल किस चीज से बनाए जाते हैं? तांबे से। नीचे दिए गए कथन ए और आर से दिए, नीचे कथन ए तथा आर दिए गए हैं, अध्ययन करके सही उत्तर नीचे दिए गए कूट से चुनिए। तड़ित चाल इमारतों को नष्ट होने से बचाते हैं और दूसरा कारण है ये आवेश को पृथ्वी तक भेज देते हैं। अब इसका निष्कर्ष यानी कूट इसका क्या निकला? ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए का सही कारण है, यानी कि ये दोनों सही चीज हैं। क्या है सही चीज? तड़ित चाल इमारतों को नष्ट करने से बचाता है और ये आवेश को पृथ्वी तक भेज देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 65, विद्युत बल्ब तंतु धारा यानी विद्युत बल्ब का तंतु धारा प्रवाहित करने से चमकने लगता है, परंतु तंतु में धारा ले जाने वाले तार नहीं चमकते, इसका कारण क्या है? हाँ, ये भी अच्छा क्वेश्चन। जैसे कि विद्युत बल्ब का तंतु धारा प्रवाहित करने से चमकने लगता है, परंतु तंतु में धारा ले जाने वाले तार नहीं चमकते, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण यह है कि तंतु का प्रतिरोध तारों की अपेक्षा अधिक होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66, निम्नलिखित अधातुओं में कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है? तो सिलिकॉन एक विद्युत का मंद चालक नहीं है। शुष्क सेल बैटरी में निम्नलिखित में से किन का विद्युत अपघट्यों के रूप में प्रयोग होता है? यानी कि शुष्क सेल में, शुष्क सेल जिसको बैटरी बोलते हैं, निम्नलिखित में से किन विद्युत अपघटों का अपघट्यों का उपयोग होता है? तो अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का। अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का उपयोग होता है शुष्क सेल की बैटरी जिसको बोलते हैं, उसमें अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का यूज होता है। ठीक है, नेक्स्ट 68 नंबर क्वेश्चन, सामान्य प्रयोग में लाई जाने वाली प्रदीप्ति यानी प्रतिदीप्ति ट्यूबलाइट पर निम्नलिखित में कौन सा अंकित होता है? यानी कि सामान्य प्रयोग में जो लाई जाती है प्रदीप्ति ट्यूबलाइट, उस पर निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होता है? तो सिक्सटी फाइव डबल जीरो के अंकित होता है, sixty five double zero kelvin. ठीक है, नेक्स्ट है, मानव शरीर शुष्क में विद्युत प्रतिरोध का परिमाण की कोटि क्या है? मानव शरीर के, मानव शरीर यानी शुष्क के विद्युत प्रतिरोध के परिणाम, परिमाण की कोटि क्या है? परिमाण की कोटि क्या है? तो दस के पावर सिक्स ओम इसका कोटि है। ठीक है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? यूरेनियम का। विद्युत के उपयुक्त, विद्युत उपयुक्त या विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? यूरेनियम। माइका, ओके, माइका ऊष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक है। माइका एक ऐसा चीज है जो ऊष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक होता है। जलते हुए बल्ब विद्युत बल्ब के तंतु का तापमान सामान्यतः होता है, यानी जलते हुए बल्ब विद्युत बल्ब के तंतु का तापमान सामान्यतः कितना हो सकता है? 3000 डिग्री से 3500 डिग्री सेल्सियस तक। इसको डिग्री सेल्सियस को डिग्री सेंटीग्रेड भी बोलते हैं। ठीक है, एम्पियर क्या मापने की इकाई है? तो एम्पियर से हम लोग विद्युत धारा मापते हैं, एम्पियर से हम लोग विद्युत धारा मापते हैं। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? एक कृत्रिम उपग्रह इट्स मीन्स सैटेलाइट में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो सौर सेल है। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति कौन सा है? तो विद्युत मोटर। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति है विद्युत मोटर। रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण निम्नवत होता है इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा, ठीक है। रासायनिक ऊर्जा का रूपांतरण विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा होता है? इलेक्ट्रोलाइसिस या इलेक्ट्रोलाइट्स के द्वारा। एकीकृत परिपथ में उपयुक्त अर्धचालक चिप निम्न में से किसकी बनाई होती है? तो सिलिकॉन। एकीकृत बोले तो इंटीग्रेटेड सर्किट यानी आईसी, यहाँ भी एक क्वेश्चन है, ठीक है। आईसी का, आईसी जो है ये अर्धचालक चिप की निम्न में से किसकी बनी होती है? तो सिलिकॉन की बनी होती है। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? तो रेक्टिफायर या रिजुकारी, त्र है ना, त्र जिसको हम लोग रिजुकारी पढ़ते हैं, त्र है, ठीक है, रिजुकारी और ये दिष्टकारी, यानी रेक्टिफायर को तीन तरह के नाम से जानते हैं। ये एक रेक्टिफायर, एक त्रिजुकारी या रिजुकारी और एक दिष्टकारी। ये इसका काम क्या है? तो इसका इसका काम है प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलना, रेक्टिफायर का काम है। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए। अपचयन का मतलब रिडक्शन, एसी वोल्टेज का अल्टरनेट करंट का क्या करते हैं ट्रांसफार्मर, उपचयन या अपचयन करने के लिए। प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वस्तु है पारावाष्प तथा आर्गन। तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को जोड़ना चाहिए आधार सिरे से। तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी सिरे को, सबसे लंबी पिन को किससे जोड़ना चाहिए? तो आधार सिरे से। एक मकान में दो बल्ब लगे हैं, उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकाश देता है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो अधिक प्रकाश वाले बल्ब में अधिक रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस अधिक है इसलिए वो अधिक लाइट दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है 83 नंबर, एक किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच का मान होता है, तो एक किलोवाट घंटा का मान होता है three point six into ten to the power six joule. Joule ध्यान में रखिएगा, three point six into ten to the power six joule एक किलोवाट घंटा इज इक्वल टू होता है। फ्लोरोसेंट लैंप में चौक का प्रयोजन क्या है? प्रतिरोधकता को कम करना। फ्लोरोसेंट लैंप में चौक का प्रयोजन क्या है? प्रतिरोधकता का कम करना। चालक का विद्युत प्रतिरोध किससे स्वतंत्र होता है? तो चालक का विद्युत प्रतिरोध दाब से स्वतंत्र होता है। यदि किसी प्रारूप, यदि किसी प्रारूपी पदार्थ का वैद्युत प्रतिरोध गिर कर शून्य हो जाता है तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं? तो उस पदार्थ को अतिचालक कहते हैं।
यदि किसी प्रतिरोधक तार के लंबा कर दिया जाए तो उसका प्रतिरोध बढ़ता है। विद्युत मरकरी लैंप में रहता है कम दाब पर, विद्युत मरकरी लैंप में रहता है, यानी विद्युत मरकरी लैंप में रहता है कम दाब पर पारा। विद्युत मरकरी लैंप जो होता है उसमें क्या रहता है? कम दाब पर पारा रहता है। बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन है रेगुलेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमसीबी है ना, एमसीबी जो लघु पथन यानी शॉर्ट सर्किट के मामले में विद्युत की पूर्ति को काट देता है, विद्युत की पूर्ति को काट देता है। यह काम करता है धारा के तापन प्रभाव पर, धारा के तापन प्रभाव पर यह काम करता है, ठीक है। और धारा के विद्युत लेपन प्रभाव का क्या काम है? तो धारा के विद्युत लेपन प्रभाव का काम है विद्युत धारा द्वारा धातु पर लेपन करने की विधि या लेपन करने की प्रक्रिया को विद्युत लेपन प्रक्रिया या प्रभाव बोलते हैं, ठीक है। Next question, one volt equal to one joule प्रति कुलाम होता है। One volt equal to one joule प्रति कुलाम। एक साबुन का बुलबुला आवेशित किया जाता है तब यह फैलता है, तब यह फैलता है। डायनेमो एक मशीन है जिसका काम यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करना है। एक धारावाही चालक संबंधित है विद्युत चुंबकीय क्षेत्र से। कौन सा उपकरण विद्युत प्रतिरोध को मापता है? तो ओम मीटर। ओम मीटर विद्युत प्रतिरोध को मापता है। तो आज हम लोग यहाँ पे देखिए इसका 95 क्वेश्चन, लगभग 100 क्वेश्चन इसको देख चुके हैं और अब इससे ज़्यादा आज के लिए इतना काफ़ी है 100 क्वेश्चन। एंड बस आज मैं इतना बताने वाला हूँ आपको अभी तुरंत कि जस्ट चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब ताकि आगे आने वाली और नोटिफिकेशन वीडियो आपको मिल जाए, और फिर शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। Okay, bye bye, take care. और ये सब चीज़ बुक में नहीं लिखते हैं, सब ख़राब चीज़ है, इसलिए बस मैं आपको एक बार यहाँ पे बता दिया। Like share and subscribe the video.